इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं माता पिता श्रीमान रूपचंद जी जैन, श्रीमती कमला जैन, दिनेश जैन, रेखा जैन, दिवेश जैन, दिशा जैन गंगवाल परिवार, प्रवासी मुंबई, निवासी ब्यावर।
वीतराग विज्ञान नमो ताई जाते भई अरहंतादिमान। जो विद्यादि सागर सुदी, जो विद्यादि सागर सुदी गुरु है हितैषी, शुद्धात्म में निरत नित्य हितोपदेशी। वे पाप ग्रीष्म ऋतु में जल सयाने, पूजूं उन्हें सतत केवल ज्ञान पाने, वंदु उन्हें सतत केवल ज्ञान पाने। बोले सिरपुर के अंतरिक्ष पारस्वनाथ भगवान की, परम उपकारी संत शिरोमणि आचार्य गुरुवर विद्यासागर जी महामुनि राज की, पूज्य मुनि श्री एक Durlab Sagar Ji Maharaj की, सिरपुर पारसनाथ स्त्रोत महामंडल विधान की, आचार्य विद्यानंद जी महाराज की। कुंडलपुर के बड़े बाबा को उच्चासन पर बैठाया है। कुंडलपुर के बड़े बाबा को उच्चासन पर बैठाया है। हथकरघा मातृभाषा आयुर्वेद का विपुल बजाया है। हथकरघा प्रतिभा स्थली आयुर्वेद का विगुल बजाया है। तीर्थों की रक्षा करने को विद्या गुरु ने जगाया है और सिरपुर के पारसनाथ को भी ताले से मुक्त कराया है, ताले से मुक्त कराया है। ऐसे आचार्य गुरुवर इतिहास पढ़ो, इतिहास गढ़ो, इतिहास पढ़ो, इतिहास गढ़ो, गुरुवर ने हमें सिखाया है एलक जी के नेतृत्व में। एलक जी बैठे हुए हैं कि एलक जी के नेतृत्व में आप सबने एक फिर से नया इतिहास रचाया है। सिरपुर का वह चौमासा सिरपुर का वह चौमासा हम सबके लिए वरदान है, हम सबके लिए वरदान है। गुरुवर फिर से सिरपुर आ जाए, गुरुवर के लिए भी यह बहुत बड़ा वरदान है। गुरुवर के लिए भी यह इस वर्तमान के काल में हमें वापस इस महाराष्ट्र की भूमि पर वो आ जाए तो पूर्ण रूप से फिर उनको अलग से कुछ जरूरत ही नहीं, क्योंकि हमारे गुरुजी की यहाँ की भूमि में ही आज ही तात्या भाई से जब बात हो रही थी तो प्रकृति, प्रकृति स्वभाव जो होता है वो प्रकृति के पास आने से अपना आप ही परिवर्तित हो जाता है, और उनकी प्रकृति इस तरह की है तो उसको पहले तो बहुत उन्होंने कठोर साधना की और कर ही रहे हैं अभी भी। तो यह आज सिरपुर में निर्ग्रंथ मुनि बनने के बाद प्रथम बार आए। पहले आए थे तो खिड़की से यूं यूं करके हमने भी दर्शन, थोड़े से दर्शन किए थे, लेकिन गुरुवर की कृपा और यहाँ पर एल जी और तात्या भाई लगे हुए हैं कि आज निर्बाध रूप से आप अंदर जाके न केवल दर्शन, अभी तो चरणों को छूकर माथे पर वह रज लगाने का सौभाग्य प्राप्त हो रहा है। यह सब अपने पुण्य की ही आ, कहेंगे कि गुरुवर के द्वारा यह जो है सब कुछ हुआ। सिरपुर और शिवपुर ज्यादा अंतर नहीं है, हाँ, एक में वह है और एक में र है, बस उस वर को याद रख लो। श्रेष्ठ क्या है यह हमें याद रखना है। अल्प समय में चार बात अपन रोजाना करते हैं। आज सिरपुर के बारे में ही अपनी यह चार बात कि अब तक खूब सुनी महिमा सिरपुर के पारसनाथ की, अब तक खूब सुनी महिमा, अब तक खूब सुनी थी महिमा सिरपुर के पारसनाथ की, और बड़े भाग्य से दर्शन पाया अंतरिक्ष के पारसनाथ के। अंतरिक्ष के इन पारसनाथ के, अंतरिक्ष के पारसनाथ की चार विशेषताएं ये है कि पहले तो अपन को नीचे उतरना होता है, समझ में आता है, नीचे उतर कर ही हम ऊपर बढ़ सकते हैं। गहरे पानी में जब तक नहीं उतरेंगे तब तक रत्न भी हाथ लगने वाले नहीं है। ये बता रहे हैं सिरपुर के पारसनाथ कि तू नीचे उतर और जो रत्न डले हैं उन रत्न को बाहर निकाल कर ले आ। गुरुवर की कृपा से जो नीचे थे वो रत्न, रत्न ही नहीं अमूल्य धरोहर, दिगंबर समाज की है सनातन धर्म की अमूल्य धरोहर। स्पष्ट नजर अभी ये बताया कि उन्नीस सौ अठारह सौ अड़तीस में जिनकी समाधि हो गई।
ग्यारह सौ अड़तीस में जिनकी समाधि हो गई, वो चार साल बाद में आए कहाँ से? समझ में आ रहा है? तो ये सब, और आप देख रहे हैं सब तरफ दिगंबर प्रतिमाएं हैं, फिर भी ये केवल मात्र एक यानी उनका कहना पड़ेगा कि ईगो ही ट्रेस कर रहा है, इसको कुछ नहीं। फिर दूसरा, हवा में है ये प्रतिमा, हवा में यह प्रतिमा है, मतलब हल्के हो जाओ। यह प्रतिमा क्या संदेश दे रही है? हल्के हो जाओ। जो जो हल्का हुआ है वह वह ऊपर उठ गए हैं, और अंतरिक्ष में उठे बिना कोई भी भगवान बन नहीं सकते हैं। जैसा कि अभी महाराज जी ने बताया कि जितने भी तीर्थंकर होते हैं उनका नाम ही है अंतरिक्ष में, क्योंकि वो भले ही कहने को वो सिंहासन कहते हैं, लेकिन वे उस सिंहासन में भी अधर में ही विराजमान होते हैं। लेकिन ये जो अंतरिक्ष पारसनाथ है, ये यहाँ पर हमें आपको स्पष्ट आज दिखाया नीचे पूरा तात्या भाई ने कि आप भी महाराज जी देख लो, पूरा हम इसके नीचे से लकड़ी और डाल के बहुत अच्छे से इन्होंने बताया। तो ये हवा में स्थित है। तीसरा है पारसनाथ भगवान। एक बार एक पत्रकार आए हमारे पास में और उन्होंने पूछा कि महाराज जी, दुनिया में सबसे ज़्यादा प्रतिमाएं भारत में पारसनाथ की ही सबसे ज़्यादा प्रतिमाएं हैं, ऐसा क्यों? तो हमने बोला भैया जो उपसर्ग सहता है ना वही आगे बढ़ता है। इसलिए पारसनाथ भगवान ने उस युग में खूब उपसर्ग सहा कमट का। अब ये है कि आज भी कमट उपसर्ग कर रहे हैं तो हम क्या करें? हाँ, समझ में आ रहा है, लेकिन उन कमटों को समझ में तो आना चाहिए। तो इसलिए उपसर्ग जो है खूब उन्होंने सहा है और सह रहे हैं, लेकिन ध्यान रखना जीत तो पारसनाथ की हुई, जीत तो पारसनाथ की हुई, और वही कमट के द्वारा ही उनको केवल ज्ञान की भी प्राप्ति हो गई। और वही फिर हाथ जोड़कर नतमस्तक होकर उन्हीं के समोसरण में सम्यक दर्शन को प्राप्त कर लिया। सबको सम्यक दर्शन की प्राप्ति होगी। इसलिए जो रिकॉर्ड बनाता है उसे रिकॉर्ड मिलता है। जो रिकॉर्ड बनाता है, सबसे ज्यादा प्रतिमाएं क्यों है? तो जो रिकॉर्ड बनाता है उसको रिकॉर्ड मिलता है। इसलिए पारसनाथ भगवान सर्वत्र वहां उनकी प्रतिमाएं और अपन देखते हैं जहां भी प्राचीन काल से खुदाई में भी आज भी निकल रही है, तो पारसनाथ भगवान की प्रतिमाएं अपन को मिलती है। और फिर अंतिम है, पहला बताया हमने नीचे उतरना, यह किसका प्रतीक बताया? गहराई में उतरेंगे तो रत्न प्राप्त कर पाएंगे। फिर दूसरा बताया हवा में स्थित है अंतरिक्ष पारसनाथ, जो कह रहे हैं कि हल्के हो जाओ। तीसरा उपसर्ग सहने की आदत डालो, उपसर्ग सहेंगे, रिकॉर्ड रिकॉर्ड प्राप्त करना है तो रिकॉर्ड तभी बनेगा। और जीत हमेशा सत्य की होती है, जीत हमेशा सत्य की होती है।
कितना भी उपसर्ग सहे करें करने वाला। एक बहुत अच्छा याद आया कि परेशा होने वाले को, परेशा होने वाले को सकू कुछ मिल भी जाता है, परेशान करने वालों की परेशानी नहीं मिटती। परेशान होने वालों को सकू कुछ मिल भी जाता है, लेकिन परेशान करने वाले को की परेशानी नहीं मिटती। वो फिर एक पांडुशिला रखेंगे, फिर चार रखेंगे, फिर क्या कर लेंगे, उसके बाद वो कुछ भी नहीं कर पाएंगे। समझ में आ रहा है? तो परेशान करने वालों की परेशानी नहीं मिटती। वो एक परेशान करेगा, फिर दूसरी बार करेगा, फिर तीसरी बार, उसकी वो एक के बाद एक उलूल जुलूल, इसको बोलते तिडड़म। राजस्थान में क्या बोलते हैं? तिडड़म, तिडड़म। गुरुजी बोलते हैं कि वो तिडड़म, तिडड़म ही उसका दिमाग काम करता रहेगा। ऐसा नहीं, सत्य कभी भी मिट नहीं सकता, सत्य कभी भी कट नहीं सकता, सत्य कभी भी पिट नहीं सकता, क्योंकि भारत की संस्कृति है सत्यमेव जयते। हमेशा सत्य की ही जीत होती है और वह होगी हमेशा। हारना, हारना अलग, समझ में आ रहा है, लेकिन उस हार के माध्यम से भी वह कुछ सीख ले रहा है। हम कुछ पीछे गए ऐसा मत समझ लेना। बॉलर होता है ना, बॉलर जब बॉल फेंकता है तो पहले थोड़ा सा पीछे की ओर जाता है और फिर वह थ्रो करता है। ऐसा मत समझ लेना, पीछे आना भी। छठवां सातवां गुण स्थान हमारा भी है, छठवें में आना ही है, तभी वो सातवें के ऊपर बढ़ पाएगा, अन्यथा नहीं बढ़ सकता है। ध्यान रखना, मर्यादा में रहना सीख लो। मर्यादा तोड़ी सीता ने, मर्यादा तोड़ी सीता ने तो राम और रावण का युद्ध हुआ। और मर्यादा तोड़ी द्रौपदी ने, मर्यादा तोड़ी द्रौपदी ने तो महाभारत की रचना हो गई, महाभारत रच गया। इसलिए सीमा का उल्लंघन नहीं करना। जो सीमा बना दी जाती है उसी यदि सीमा का उल्लंघन करेंगे तो वह सबके लिए खतरा हो जाएगा। बस शांति अगर हम चाहते हैं तो मर्यादा में तो रहना ही होगा, और उसी मर्यादा के माध्यम से हम इतिहास को पुनः लौटा पाएंगे। इतिहास आचार्य श्री जी बार बार कहते हैं, अब विज्ञान पढ़ने की जरूरत नहीं, इतिहास पढ़ो। अभी एल जी ने भी उसी पे प्रकाश डाला आपके सामने। इतिहास हमको कुछ देता है और विज्ञान हमसे कुछ लेता है। इतिहास हमें कुछ देता है और विज्ञान हमसे लेता है। इतिहास कैंची का, सुई का काम करता है, जोड़ता है, और विज्ञान कैंची का काम करता है, वो तोड़ता है। इसलिए ज़्यादा बुद्धि लगाने वाले की हालत यही होती है जो अपन देख रहे हैं। बुद्धि न लगाओ, इतिहास को देख लो तो निश्चित रूप से उसका भी इतिहास अच्छा हो जाएगा। इतिहास को छुपाया नहीं जा सकता, इतिहास को कभी भी मिटाया नहीं जा सकता, वह कभी न कभी प्रकट तो होता ही है और हो रहा है। आज ही एक सज्जन ने बोला कि कुछ देर के लिए मान लीजिए कुछ लगा भी देते हैं, फिर उनको हटाते हैं, तो इसका मतलब, इसका मतलब ही तो एक दिखाने वाला ही है। बहुत बढ़िया, कल मैंने कहा था, बहुत अच्छा हाइकू दिया था डोन गांव वालों को, याद है आचार्य श्री जी का क्या दिया था? तुम तो करो हड़ताल, मैं सुनूं हड़ताल को। तुम तो करो हड़ताल, मैं सुनूं हड़ताल को। और आज का हाइकू है, सत्य सत्य है, सत्य सत्य है। गुरुदेव ने लिखा, हमने नहीं, गुरुदेव की भाषा है। और वो सब एक हाइकू जो लिखते हैं उसके हजारों अर्थ हैं, जहां आप फिट करना चाहो वहीं फिट कर लेना। सत्य सत्य है, असत्य असत्य, तो किसे क्यों ढाकूं, तो किसे क्यों ढाकूं। बस यही है, जब सत्य सत्य है, असत्य असत्य है, तो फिर क्यों और किसे क्यों ढाक रहे हैं। बस ये ढाकने वाली जो हो रही है, उसी वृत्ति को हमें आ, मिटाना है, उसी वृत्ति को हटाना है, तभी हम आगे बढ़ पाएंगे। बंधुओं, अभी तो आगे भी हमें जाना है, आज बिहार भी अभी आ, करना है, लेकिन हम इतना ही कहेंगे, सिरपुर के पारसनाथ भगवान को देखने के बाद जो भी आज यहाँ बैठे हैं, चाहे एलोरा वाले हो, चाहे कन्नड़ वाले हो, चाहे और आसपास के डोन गाँव वाले सभी हैं, लेकिन चैनल के माध्यम से अन्यत्र भी सब सुनते हैं और देखते हैं, तो अपन को कोई भी खरपतवार वहाँ उठ जाती है जहाँ पर इंसान आना जाना बंद कर देता है। समझ में आ रहा है? उसी जंगल में पगडंडी तो बनी हुई थी, रोड तो बनी हुई थी, लेकिन उस पर चलना बंद हो गया तो घास फूस उड़ आई। कोई बात नहीं है, अपने पास में आचार्य विद्यासागर जैसा बुलडोजर मिल गया है, फिर उसके बाद में क्यों आप चिंता कर रहे हो? लेकिन अब उस पर चलना शुरू करो।
आप चलते रहोगे तो किसी की हिम्मत नहीं है कि फिर से खरपतवार उग जाए। वह खरपतवार उगनी नहीं चाहिए। इसके लिए आप सभी को मोह को त्याग करना पड़ेगा और मोह को त्याग करके आप एक बार सिरपुर तो आके देखो, आपकी भी किस्मत पलट जाएगी। सबकी किस्मत पलटे, इसी भावना के साथ बोलिए अहिंसा परमो धर्म की। आचार्य गुरुवर विद्यासागर जी महामुनि राज की।
तीन तरह के घोड़े होते हैं, ध्यान रखना तात्या भाई, तीन तरह के घोड़े होते हैं। एक वो घोड़ा जो मालिक को आता देखता है उसके पहले ही दरवाजे पर खड़ा हो जाता है। एक वो घोड़ा जो मालिक को आता देख कर ही दरवाजे पर खड़ा हो जाता है। एक वो घोड़ा जो मालिक के बैठने पर रवाना होता है, और एक वो घोड़ा जो बैठ जाता है मालिक उसके बाद में भी चलता नहीं, तो एक चाबुक हाथ में रखते हैं, उस टांग पे लगाते हैं, वो आगे बढ़ जाता है। अपने अपने घोड़े को चेक कर लेना कि कौन सा घोड़ा है, पहले और दूसरा नंबर का घोड़ा ही अच्छा है, चाबुक मारने की आवश्यकता न पड़े। अहिंसा परमो धर्म की। आचार्य गुरु विद्यासागर जी महामुनि राज की।
आप लोगों को मीठा पसंद है या कड़वा? कड़वा कोई खाना ही नहीं चाहता है, सब मीठा ही मीठा खाते हैं, इसीलिए डायबिटीज हो रही है, शुगर की बीमारी सबको होती चली जा रही है। ध्यान रखना, कड़वा खाई मीठा खा खा के कड़वी डकार से लेने से अच्छा कड़वा खाकर मीठी डकार लेना है। एक शब्द आता है नीम, है ना, अभी वही पढ़ रहे थे गुरुजी का प्रवचन। तो नीम के माध्यम से अनेक बीमारियों का इलाज होता है। कहते हैं जब गुड़ी पड़वा आती है ना आपके चैत्र के महीने में, तो चैत्र के महीने में पंद्रह दिन या एक महीने पंद्रह दिन शुक्ल पक्ष के आप यदि नीम का सेवन करो, उस समय पत्ती भी नहीं आती है चैत में, तो वो पत्ती आप ले, उसको वर्ष भर बुखार भी नहीं आएगा और कोई बीमारी भी नहीं। आचार्य श्री जी के मुझसे कई बार सुना, नीम के द्वारा अनेक बीमारियों का इलाज।
आपके यहाँ तो बहुतायत में है, निमाड़ में जैसे नीम है, और नीम सब जगह मिलता है, राजस्थान हो चाहे महाराष्ट्र हो। हम तो यहाँ पीछे जहाँ ध्यान केंद्र हमारा, उस ध्यान में जाते हैं, वहां पर हजार पेड़ होंगे नीम के, सो नहीं, पूरा बाग ही नीम ही नीम है। इसलिए वहाँ ऑक्सीजन की मात्रा भी बहुत ज्यादा है। वहाँ बैठते ही कैसा भी बुखार हो या थकान हो, बैठते ही दूर हो जाती है। वहाँ जाके खाली हम बैठते हैं, कल भी हम तीन चार घंटा बैठे वहाँ पे, तो रोज तो वह जाके बैठो और वो ऑक्सीजन की मात्रा, नीम अन्य पेड़ ऑक्सीजन लेते हैं कई पेड़, लेकिन नीम जो है वो ऑक्सीजन, नीम है, पीपल है, करंजी है, ये ऑक्सीजन देते हैं। अलग से सिलेंडर लगाने की जरूरत नहीं है आपको। इसी के साथ में स्किन डिजीज, त्वचा संबंधी रोगों में नीम रामबाण है। नीम के माध्यम से आप नीम की हफ्ता में या पंद्रह दिन में एक बार नीम की पत्ती के पानी से आप स्नान करो, अलग से नीम का साबुन मत लगाओ। समझ में आया? लेकिन महाराज कौन करे क्या करे, आफत लगती है उनको। हमें तो पहले जब भी कभी भी फोड़ा फुंसी वगैरह कुछ होती थी तो माँ जरूर नीम के पानी से नहलाती थी। याद है मुझे बचपन में कि नीम के पानी से हर महीने में एक बार नहाना ही है। इसके माध्यम से अनेक बीमारी, और आप अगर एक्जिमा वगैरह है तो आप उस पर हाथ लगाएंगे तो और ज्यादा बढ़ेगा, ध्यान रखना, खुजाएंगे अब उस पे। और नीम की पत्ती ली और उसी पत्ती के माध्यम से उस पे आपने उसको साफ किया, वाश किया, तो वो दो चार दो तीन दिन में ही आपका पूरा भर जाएगा। आचार्य श्री जी को कोई भी फोड़ा फुंसी होती है, उनको नीम के ऊपर बहुत श्रद्धान है, तो नीम की छाल नहीं आती है, बस उसको घिसो चंदन की तरह और उसको लगा दो। कैसा भी गर्म, कितनी भी गर्मी हो, वो बिल्कुल ठंडा कर देगा आपको। जलन हो रही है, एक माता को यहाँ पर वो पूछ रही थी ना, उनके रमन जी की बहन या कुछ, तो उसको वो तुरंत नीम जो है उस पे लगा दो, पूरा का पूरा अंदर से गर्मी वह खींच लेता है। मेहंदी की तरह लगा दो उसको यहाँ पर हाथ में। इस प्रकार से नीम के, नीम की गोली भी बना लो, छोटी छोटी गोली बना के, मान लीजिए हमारा हरी का त्याग है तो आप क्या करेंगे, आ, सब चतुर रहते हैं तो उसकी गोली बनाते हैं, सुखा लेते हैं इतनी छोटी छोटी, और जिनको या इवन यहाँ तक कि सबको, गुरुजी वगैरह को भी, तो वह नीम की गोली बहुत ही चैत्र के महीने में लेना चाहिए। तो कड़वा मीठा मीठा तो बहुत खाया, अब कड़वा खाना शुरू करो जिससे आपको डकार मीठी आना शुरू हो जाए, तभी अपना यह स्वास्थ्य भी, स्वास्थ्य तो सब चाहते हैं, लेकिन सब टेबलेट लेना चाहते हैं। टेबलेट न लेके नीम आपको फ्री फोकट में मिली है, उसको ऐसे ही नहीं उड़ाओ, उसके माध्यम से अनेकों बीमारियों में वह लाभप्रद है। ले भी, खा भी सकते हैं, लगा भी सकते हैं, दोनों चीज़ हमने बता दी। उसका नाम है नीम। इसलिए नीम से अपन बिल्कुल हकीम से बचें और नीम के पास पहुँचे। सबसे बड़ा हकीम यह है नीम। इसी प्रकार से अपना स्वस्थ और अधिक अच्छा रहे इसी भावना से। अहिंसा परमो धर्म की आचार्य गुरुवर विद्यासागर जी महाराज।
जो कृषि करता है वो असली में ऋषि हो जाता है। ऋषि मतलब वो तो कैसा संत जैसा हो जाता है, उसका पूरा जीवन संतवत हो जाता है। लेकिन करना पड़ेगा आपको क्या? कृषि, पशुपालन। जब हम थे तो जब गृहस्थ अवस्था में हम थे और हमने जब दुकान पर बैठते थे तो जब आचार्य श्री का प्रवचन सुना तो हमने उसी दिन तय कर लिया। हमारी बहुत पूर्व अवस्था में खेती थी, लेकिन वो खेती खोट से देते थे, खुद नहीं करते थे खेती। तो हमने विचार किया अपने को कृषि करना है, खेती करना है। वो खोट से हमने खेती प्रारंभ करी। और खेती प्रारंभ करने के बाद हमने ये सोचा था कि अब दुकान पर तो नहीं बैठना, दुकान पर तो नहीं बैठना, दुकान पर अगर मैं बैठूंगा तो निश्चित, क्योंकि वो तो है स्पष्ट है, इनकम टैक्स सेल टैक्स सबकी चोरी हो रही है, तो चोरी हो ही रही है और दुकान पर मैं हमें नहीं बैठना है। तो दुकान पर अब जब नहीं बैठना है, ये भाव भाव हुए तो कृषि प्रारंभ करी और जब खेती प्रारंभ वहाँ खेती प्रारंभ करी तो अच्छी खेती आने लगी। अब फिर उसके बाद जो है उसमें दवाइयाँ डलने लगी, तो हमने सोचा ये भी नहीं करना है, बिना दवाई के जो है खेती करना है। और खेती के बाद एक विचार और आया, अब वो याद आ गया तो उसको आपको आपके बीच में उस विचार को भी मैं रखता हूँ कि जब गृहस्थ अवस्था में थे तो उस तरफ हमारे उधर की बहन बेटी को तीर्थ ले जाते हैं, तो हमारे व्रत लेने के भाव थे, हमने कहा ये अच्छा काम अपन कर लेते हैं, किसी को पता नहीं था कि हमारे व्रत के भाव हैंगे। और तब हमने विचार किया कि अब ले तो जाना है लेकिन खुद की कमाई से, और खुद की कमाई से भी शुद्ध कमाई से, तो शुद्ध और खुद की कमाई से करना है। तो हमने क्या किया, जहाँ हम जहाँ जाते थे वहीं पर जो है एक आ, किसान था, उस किसान की ज़मीन पर गेहूँ बोए, और गेहूँ भी बिना दवाई के बोए, और गेहूँ तो बिना दवाई के बोए, और साथ साथ में अब जो था उसको भी बेचने के वो गेहूँ आने थे, लेकिन कब? तीन महीने बाद। तब जब तक कौन इंतज़ार और कैसे इंतज़ार करें कि तीन महीने बाद गेहूँ आएंगे और फिर बिकेंगे और अभी जाना अभी है, तो फिर क्या किया जाए। तो हम जब खेत में ब्रह्मचर्य हो गए थे हम, तो अब खेत में हम बैठ वहीं जाते थे हम सामायिक के लिए। तो अब जब वो जाते थे तो हुआ ये कि वो जो बाजू वाला किसान था उसने अपना कपास हमें दे दिया।
बोले आप ये कपास हम देते तो हैं, आप ले जाओ और बेच दो, और इसका जो भी मुनाफा तो रहता ही रहता है वो आप ले लेना। तो अब उस मुना अब हम गए, जब वहाँ मंडी में बेचने गए तो किसी पता चला हम खड़े हैं वहाँ, तो वहाँ जैसे ही वहाँ खड़े हुए बेचने के लिए, भैया जी खड़े हैं, आप क्यों आए हो? नहीं ये इस इसलिए आए हैं, ट्रैक्टर को भर के ले गए तो ट्रैक्टर पे उसको, उसको, उसको लेके गए थे। तो वहाँ उन्होंने सब बोला नहीं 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 आप तो वापस जाओ। और फिर हमें आज भी याद है उस ज़माने में साढ़े चार हज़ार रुपये मिले थे। भाव ये थे कि ईमानदारी की कमाई से हमें तीर्थ यात्रा करनी है शिखर जी की, को भी खुद की, वो साढ़े चार हज़ार रुपये हमें उसके मिले थे। और ये साढ़े चार हज़ार में तो कोई यात्रा होगी नहीं। फिर एक मित्र से हमने सोचा था क्यों आएंगे क्यों बोएं, तो एक मित्र से हमने उधार मांगे थे, वो पाँच हज़ार, आज भी उसका हम धन्यवाद देते हैं। तो उस मित्र से पाँच हज़ार लिए थे, साढ़े नौ हज़ार रुपये में हमने ऐसी शुद्ध कमाई के साथ शिखर जी की यात्रा स्वयं भी करी थी, और अब जो हमारी गृहस्थ बुआ उनको भी करी थी। भाव ये थे कि अपनी खुद की कमाई से हमें यात्रा करनी शिखर जी की। कभी एक आध बार ऐसी भी आप खुद की और शुद्ध कमाई से यात्रा करना, उसका आनंद अलग आएगा। वो आनंद था कि आज दीक्षा हो गई, वो आनंद था कि आज विशुद्धि के साथ खून पसीने की कमाई से वो यात्रा करी थी तो आज दीक्षा हो गई। ऐसी एक आज शिखर जी की यात्रा आप भी कर लेना तो हो सकता है आपका भी कल्याण हो जाए, होगा निश्चित तौर से आप लोगों का भी कल्याण होगा। और चोरी की बात चल रही है तो एक और बात चोरी की और बोल देता हूँ कि जो आप ऊपरी कमाई कर रहे हैं, जो आप रिश्वत दे भी रहे हैं और ले भी रहे हैं, दे रहे हैं तो भी चोरी है और ले रहे हैं तो भी चोरी है। ये भी हो रहा है कि नहीं? बोलो तो हो रहा है ना। ये सब कुछ भी होता चला जा रहा है, ये सब कुछ भी आप करते चले जा रहे हैं। समय अपना हो गया है। आचार्य भगवान का संस्मरण आपको सुनाकर अपनी बात को विराम दूंगा। आचार्य भगवान की बात अपने नसीराबाद की चल रही है और नसीराबाद के संस्मरण हम आपको सुना रहे हैं। और आचार्य भगवान को भजन सुनना भी बहुत पसंद था ब्रह्मचर्य अवस्था में, और सुनाना भी बहुत पसंद था। तो जो, अ, नसीराबाद के गदिया जी हैं, तो गदिया जी, हुकुमचंद जी जो गदिया थे, उन्होंने उन बहुत अच्छा वो भजन गाते थे। तो एक भजन आचार्य श्री जी को जो बहुत पसंद आया, वो उनसे वो सुनते भी थे और सुनने के साथ साथ वो स्वयं गाते भी थे। और वो पूरा भग, एक हमने एक और भजन बताया था जो ज्ञान सागर जी के लिए उन्होंने लिखा और गाया था तीन चार पाँच दिन पहले। और ये जो भजन है ये प्रभु के लिए उनका वो हमेशा सुनते थे। उसका जो सार है वो आपको मैं बता देता हूँ क्या उसमें कहा उन्होंने, मतलब क्या वो भजन का कि बोल है कि मनहर तेरी मूर्तिया, मनहर तेरी मूर्तिया मस्त वह मन मेरा, जो भगवान को देखकर वो गाते थे। तेरा दर्श पाया, तेरा दर्श पाया, है ना। प्यारा प्यारा सिंहासन, मतलब पूरी व्याख्या कर दी इन्होंने। प्यारा प्यारा सिंहासन अति भा अति भारा अति भारा, उस रूप अनूप तिहारा छा रहा छा रहा। पद्मासन अति सोहरे नैना उमंग है मेरे, चित्त ललचाया आया, तेरा दर्श पाया, तेरा दर्श पाया। तो भक्ति से सो, तो भक्ति से भव के दुख मिट जाते हैं, जाते हैं। पापी तक भी भव सागर तिर जाते हैं, तिर जाते हैं। शिवपद वही पावे रे, शरणागत है तेरी, जो जीव आया पाया, तेरा दर्श पाया। साच कहूँ कोई निधि मुझको मिल गई, मिल गई, जिसको पाकर मन की कलियाँ खिल गई, खिल गई। आशा पूरी होगी रे, आशा लगी, आशा पूरी होगी रे, आस लगा के वृद्धि, तेरे द्वारा, तेरे द्वारे आया आया, तेरे दर, तेरा दर्श पाया, मनहर तेरी मूर्तिया, मस्त हुआ मेरा मन। ये आचार्य भगवान सुनते भी थे और भगवान के सामने इसको गाते भी थे। जब प्रभु पतित पावन गाते ना, ऐसे भक्ति भाव से इस पूरे इस भजन को वो सुनते और गाते थे। जिन लोगों ने भी ये भजन उनसे सुना था, फिर उसको रट लिया था और बताते जब भी हम भगवान की भक्ति करते थे तो इस भजन के साथ ही भक्ति करते थे, क्योंकि आचार्य श्री को ये भजन प्रिय था। पर उनमें जो गदिया जी है उनका कहना था कि आचार्य श्री भजन इसलिए गाते हैं और इसलिए सुनते थे कि उनको अपनी हिंदी पक्की करना थी और हिंदी अपनी मजबूत बनाना थी। इस भाव लिए, इस भाव से वो भजन गाते भी थे और भजन सुनते भी थे। बोलिए आचार्य भगवान विद्यासागर जी महामुनि राज की। भगवान बनना है, भगवान के बाजू में बैठना है, वो तीर्थंकर बनने की कला को आत्मसात करना है, इस पर चर्चा चल रही है। और तीर्थंकर बनना है, याद हो जाना चाहिए कन्नड़ वालों को जो मंगलाचरण है। तीर्थंकर बनना है तो हिंसा का तांडव हटाना होगा। तीर्थंकर बनना है तो झूठ का वमन करना होगा। तीर्थंकर बनना है तो चोरी का दामन छोड़ना होगा। तीर्थंकर बनना है तो कुशील का जाल तोड़ना होगा। तीर्थंकर बनना है तो परिग्रह का आग्रह छोड़ना होगा। तीर्थंकर बनना है तो जीवन को निर्दोष बनाना होगा। तीर्थंकर बनना है तो सप्तशील की ओर मुड़ना होगा। और तीर्थंकर बनना है तो अष्ट प्रवचन मातृकाओं की ओर झुकना होगा। बात चल रही है चोरी की, कि चोरी का दामन छोड़ना होगा। और कल आप लोगों से बोला था कि बड़े अधिकारियों को कार्य करवाना, मतलब बड़े अधिकारी तो हैं लेकिन अपने छोटे अधीनस्थ से कार्य करवाना, निजी कार्य कराना, ये भी चोरी है। जो लोग शिक्षक हैं और कोचिंग करते हैं, विद्यालय में नहीं कर पढ़ाते हैं और तनख्वाह सरकार से फ्री में ले रहे हैं, ये भी चोरी है। और कोचिंग में बुलाकर पेपर को बता देना, ये भी चोरी है। और जितना समय विद्यालय के लिए, नौकरी के लिए दिया है, या तो लेट पहुंचना या जल्दी आ जाना, उतनी देर की फ्री में आप ले रहे तनख्वाह, ये भी चोरी है। और फिर उसके बाद आप बिना टिकट की यात्रा कर रहे हैं, ये तो है ही, लेकिन वो जो बड़े तो आप पाप करने में डरते हैं, लेकिन छोटे पाप बड़ी सहजता से कर लेते हैं। प्लेटफॉर्म की टिकट नहीं लेना, ये भी चोरी है। और उसके बाद जो लोग ऊपरी कमाई कर रहे हैं, रिश्वत दे रहे हैं, वो भी चोरी कर रहे हैं, और जो रिश्वत ले रहे हैं वो भी चोरी कर रहे हैं। और उसके बाद आप लोगों से इनकम टैक्स, सेल टैक्स की और जीएसटी आदि की भी बात करी थी और कृषि पालन की बात करी थी। अभी वही विषय अपना चल रहा हैगा कि चोरी की बात चल रही हैगी। और अब एक और बात आप लोगों के बीच में रखता हूँ कि अगर साधु कहो साधु, त्यागी वृत्ति कहो त्यागी वृत्ति, या गृहस्थ कहो गृहस्थ, आवश्यकों को समय पर नहीं करते हुए भी अतिचार लगाते हुए वो कह रहे हैं हम सबको अच्छे से पाल रहे हैं, अगर ये कह रहे हैं तो कुल मिलाकर चोरी है। क्यों चोरी है? कि आप कहते हो ना काम चोरी, मतलब ये काम चोर है, जो काम करना चाहिए वो काम नहीं करता है। कहते हो ना काम चोर है, ये बच्चा बहुत काम चोर है, क्यों? एक काम नहीं करता है। तो अब वो हमारे लिए जो कर्तव्य आवश्यक बताए गए, अगर हम वो नहीं करेंगे तो हम चोरी, चोरी कर रहे हैं कि नहीं बताओ। जो करने योग्य कर्तव्य हैं अगर हम उनका पालन नहीं कर रहे हैं, उनको नहीं कर रहे हैं, तो चोरी है कि नहीं? है ना। अब मान लीजिए हमारे आवश्यक जो हैं वो हम नहीं कर रहे हैं तो निश्चित तौर से हम जो है चोरी कर रहे हैं। और श्रावक के लिए क्या कहा है? श्रावक के लिए बहुत अच्छी कारिका आती है, आप लोगों को ये कारिका रट लेनी चाहिए, क्योंकि जो चीज़ करने योग्य है, जो हमें करना चाहिए, उसको तो हमें बार-बार पढ़ना चाहिए और बार-बार उसको याद करना चाहिए और ऑब्जर्व करना चाहिए, क्या ये मैं कर रहा हूँ कि नहीं कर रहा हूँ। बहुत अच्छी आगम की सबसे प्रचलित कारिका है वो, देव पूजा गुरुपास्ति स्वाध्याय तप संयमः दानम चेति गृहस्थानां षट्कर्माणि दिने दिने। ये, ये आगम में आप लोगों के लिए बताई गई है। ये आप लोगों का क्या है? रत्नकर्ण सभाकाचार्य। ये आप लोगों का क्या है? मूलाचार है। यहाँ छह बातें लिखी हैं, देव पूजा, गुरुपास्थि, स्वाध्याय, तप, संयम और दान, ये गृहस्थों को करना चाहिए, कर्तव्य आवश्यक है षट कर्मानी। और एक बहुत अच्छी बात बोली आचार्य भगवान ने यहाँ, क्या बात बोली? दिने दिने। क्या लिखा है यहाँ? दिने दिने। दिने दिने का मतलब क्या होता है? प्रतिदिन, प्रतिदिन करना है। अब आ, कल shantidhara कर ली तो अब कल तो कर तो ली हमने, ये नहीं यहाँ दिने दिने लिखा है। ऐसा नहीं कि आठ दिन में एक बार, दस दिन में, महीने भर में एक बार, या मात्र दस लक्षण में दस दिन। ये यहाँ ऐसा नहीं लिखा है कि दस लक्षण लिख देते, अष्टानिका लिख देते, या रविवार, रविवार लिख देते, हफ्ते में जिन छुट्टी उस दिन लिख देते। यहाँ तो उन्होंने कहा दिने दिने। अब आप लोग दिने दिने कर रहे हो कि नहीं? अगर नहीं कर रहे हो तो चोरी कर रहे हो कि नहीं?
काम चोरी है तो अब आवश्यक जो करने योग्य कर्तव्य है, अगर आप वो नहीं कर रहे हो तो क्या है वो? चोरी है। इसको चोरी कोई मान ही नहीं रहा है, इसको कोई चोरी मान ही रहा है। ये भी आप चोरी कर रहे हो, देव पूजा आपका कर्तव्य है, आपको करना चाहिए, लेकिन आप नहीं कर रहे हो। गुरु अगर मिल रहे हैं तो उनकी भक्ति भाव से आराधना, उनके चरणों में बैठना, उनके पास जाना, पर आप नहीं जा रहे हो। गुरु पास थी आपके जीवन में नहीं है। यहाँ होते हुए भी बहुत सारे लोगों ने तो शायद दर्शन ही नहीं किए होंगे। आप लोग कर रहे तो बहुत अच्छी बात है कि स्वाध्याय वो जीवन का अंग होना चाहिए। कम से कम एक लाइन पढ़ें, पर अब कितनी कर पा रहे हैं वो तो आप ही समझें, कितना हो पा रहा है वो तो आप ही समझें। तब थोड़ा थोड़ा कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ, एक एक चीज़ हमारे अंदर प्रतिदिन त्याग होनी चाहिए कि आज ये त्याग किया, ये आज ये त्याग किया, आज ये त्याग किया। ये आवश्यक है, ये करने योग्य है। ये छह बात आपको रोज करनी चाहिए। संयम, थोड़ा थोड़ा संयम लेना चाहिए। और दान, दान तो देना ही चाहिए। दान का तो अपने आप में अपा, अपार और अपूर्व महत्व आगम में बताया गया है। और उसमें भी ऐसा कहते हैं कि आहार दान देने का तो बहुत ज़्यादा महत्व है। आहार दान की जो की, जो कहना चाहिए कीमत बहुत ज़्यादा, क्योंकि जो आप आहार कराते हो या जो आप आहार देते हो साधु को, उस आहार से साधु 24 घंटे तक अपने पूरे आवश्यक करता है। एक ग्रास आहार मात्र से आपके 24 घंटे आपके रहेंगे। और मैं तो यहाँ तक कहता हूँ, बहुत बड़ी बात, कि लोभ की प्रवृत्ति, लोभ की प्रवृत्ति अगर समाप्त होती है तो सच पूछो तो आहार दान के समय लोभ की प्रवृत्ति श्रावक के अंदर होती है। वो सबसे बड़ी अगर निर्लोभी अवस्था कहीं बनती है तो वो सिर्फ आहार दान के समय बनती है। जब साधु किसी के घर में पहुंचता है तो वो जो श्रावक होता है, ये ले लो, वो ले लो, वो ले लो, सब ले लो, सब कुछ समर्पित करने के लिए तैयार होता है कि नहीं बताओ? होता है ना। काजू भी ले लो, बादाम भी ले लो, पिस्ता भी ले लो, हलवा भी ले लो, हमारा वो कहाँ गया तुषार, रसगुल्ले ले लो, रबड़ी ले लो, कहाँ है वो रबड़ी का वो बिल्कुल, तो रसगुल्ले ले लो, तो ये ले लो, क्यों? वहाँ निर्लोभी व्यवस्था हो जाती है। और अगर मान लो कोई आ गया, हमारे अध्यक्ष जी आ गए, मान लो भैया ये काम है मंदिर में और ऐसा ऐसा है, ग्यारह हजार की रसीद कटाना है, तो आप आगे पीछे हो जाओगे, वहाँ निर्लोभी अवस्था नहीं बनेगी। लेकिन वो जो आहार दान की प्रक्रिया है, उस आहार दान की प्रक्रिया में निर्लोभी अवस्था बनती है। उस वक्त परिणामों में निर्मलता आती है, उस वक्त आपको अंदर ही अंदर बहुत अच्छा लगता है वो आहार दान की प्रक्रिया के समय। और मैं तो यहाँ तक कहता हूँ सच में, आप लोग मतलब अगर जैसे सबसे ज़्यादा एकाग्रता और सबसे ज़्यादा विशुद्धि आहार के समय बनती। जब मैं संघ में था तो आहार कराने जाता था, जब आहार कराने जाता था, दो अंतराय, तीन अंतराय या उपवास की पारणा, तो सब तरफ से कोई मतलब नहीं, सिर्फ वो जो सामग्री आ रही है उसको शोधन करना और उसको देना, उसको सो, क्योंकि तीन अंतराय, चार अंतराय, पांच अंतराय महाराज जी के हैं, अब उनके अच्छे से आहार कराना है, मात्र वही लक्ष्य, दुनिया से कोई लेना देना नहीं, बाहर क्या चल रहा है, इधर क्या हो रहा है, उधर क्या हो रहा है, बस एक एक ग्रास को देखना, एक एक चीज़ को बारीकी से देखना, क्या विशुद्धि, क्या परिणामों में निर्मलता आती है उस समय। कहीं ध्यान नहीं, कहीं कुछ नहीं, बिल्कुल वो ऊंची अवस्था बन जाती है आहार दान के समय। और आप लोग भी उस वक्त बस महाराज जी के आहार अच्छे से हो, बस महाराज जी के आहार अच्छे से हो। ये प्रक्रिया आहार दान में होती है। आप मान के चलो अगर आप आहार दान करा रहे हो तो साधु के अनुकूल अगर आप प्रवृत्ति करा दोगे 24 घंटे तक वो उसमें आप सहयोगी बनोगे। कितना बड़ा दान है। बाकी दान लगेगा कि नहीं लगेगा कोई मालूम नहीं। दे दिए आपने 11,000 के दान, पर वो लगा नहीं लगा, लेकिन यहाँ तो जो दिया तुरंत लग रहा है, तुरंत आप कर रहे हैं। तो इसलिए कम से कम भले एक ग्रास दें, लेकिन आहार दान दिने दिने कहा है, ऐसा नहीं कहा है कि 3 दिन के लिए हम चौका लगा लें। ये बड़ी विडंबना है हमारी, चौका लगा लें 3 दिन के लिए, 5 दिन के लिए लगा लें, चौका कहीं नहीं आया है। शुद्ध भोजन आप करो, श्रावक का कर्तव्य अतिथि संविभाग व्रत पालन करने का। एलोरा वालों से सीखो, छोटी सी समाज थी, 24-24 जगह शुद्ध भोजन उन्होंने लगाया, किसी को परेशानी हो तो बात, लगभग सभी घर में चातुर्मास में उनने शुद्ध भोजन लगाया। प्रतिदिन खड़े होते थे कि कोई आए, हम अपने लिए बना रहे हैं और शुद्ध भोजन बना रहे हैं, और महाराज जी आए तो ठीक, बहुत अच्छी बात है। ऐसे शुद्ध भोजन लगाकर उन्होंने घना पुण्य इकट्ठा किया वो एलोरा वालों ने। ऐसे क्या कन्नड़ वाले नहीं बन सकते क्या कि शुद्ध भोजन बनाए, जैसा जो हम खा रहे हैं हमें वही तो बनाना है। कौन महाराज जी आप बहुत सारी चीज़ लेते हैं, कुछ लेते हैं क्या? ना महाराज कुछ लेते हैं ना, लेकिन शुद्ध भोजन बनाकर हम अपना पुण्य इकट्ठा कर सकते हैं, क्योंकि आहार दान का प्रभाव आप ये मान के चलना कि आहार दान के माध्यम से पंच आश्चर्य होते हैं।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे माता पिता श्रीमान रूपचंद जी जैन, श्रीमती कमला जैन, दिनेश जैन, रेखा जैन, दिवेश जैन, दिशा जैन गंगवाल परिवार, प्रवासी मुंबई निवासी ब्यावर।